दोस्तों, आज हम शेयर कर रहे हैं एकदम रसीली रस भरी मिठाई की रेसिपी, जिसे हम सूजी से बनाएंगे। और ये मिठाई बिल्कुल gulab jamun जैसे सॉफ्ट, मुंह में घुल जाने वाली बनती है और खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। तो जब भी आपको कुछ मीठा खाने का मन करे, आप इसे झटपट बहुत आसानी से बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले पैन में हम लेंगे एक कप दूध। जितना हमें दूध लेना है उसका आधा हमें सूजी लेना है। तो आधा कप हमने सूजी ली है और ये बारीक वाली सूजी है। आपके पास मोटी सूजी हो तो उसे एक बार मिक्सर जार में चला लीजिएगा, इससे मिठाई में मावे जैसा टेक्सचर आता है। और दोस्तों, मेजरिंग के लिए कोई कप या कटोरी सेट कर लीजिएगा, उसी से सभी चीज़ों को नाप कर लीजिएगा। गैस का फ्लेम हमें मीडियम रखना है और इनको लगातार चलाते हुए पकाना है। तब तक पकाना है जब तक सूजी दूध को अच्छे से एब्जॉर्ब ना कर ले और ये डो जैसा ना हो जाए। धीरे धीरे आप देख सकते हैं ये थिक होती जा रही है और ये दूध को सोख कर ली है। तो इनको हमें दो से तीन मिनट तक और पकाना है। दो से तीन मिनट पकाने के बाद देखिए ये डो जैसा हो गया है और ये एकदम सॉफ्ट है। बहुत ज़्यादा इसे ड्राई नहीं करना है। तो बस अब हम गैस ऑफ कर देंगे और इनको एक प्लेट में निकालकर थोड़ा ठंडा कर लेंगे। जब तक ये ठंडे हो रहे हैं तब तक हम मिठाई के लिए एक चाशनी तैयार कर लेते हैं। इसके लिए कढ़ाई में हम ले रहे हैं एक कप चीनी। जितना हमें चीनी लेना है उतना ही हमें इसमें पानी डालना है। तो एक कप हमने चीनी ली है तो इसमें हमने एक कप पानी डाला है। अब इनको हमें लगातार चलाते हुए पकाना है जब तक चीनी अच्छे से मेल्ट ना हो जाए। और जैसे ही चीनी पानी में घुल जाए तो इनको हमें चार से पाँच मिनट तक और पका लेना है। यहाँ पर हमें कोई तार वगैरह की चाशनी नहीं बनानी है, एक चिपचिपी सी चाशनी बनाकर तैयार करनी है। और पाँच मिनट पकाने के बाद देखिए इसमें हल्की सी चिपचिपाहट है। तो बस इनको हमें इतना ही पकाना है। अब कलर और फ्लेवर के लिए छः से सात हम इसमें केसर के धागे डाल रहे हैं। इसकी जगह फूड कलर और फ्लेवर के लिए आप इलायची पाउडर डाल सकते हैं। मिक्स करेंगे और ये लीजिए हमारी ये मिठाई की चाशनी बनकर तैयार हो गई है। अभी हम इसे साइड में रख देते हैं और मिठाई के लिए एक फिलिंग तैयार कर लेते हैं। तो इसके लिए एक बाउल में हम ले रहे हैं चार चम्मच कोकोनट पाउडर यानी कि नारियल का बुरादा। दो छोटा चम्मच मैंने मिल्क पाउडर ली है।
और एक चम्मच पिसी हुई चीनी। मिल्क पाउडर ना हो तो सिर्फ नारियल के बुरादे या मावे से भी ये फिलिंग बना सकते हैं। थोड़े से मैं इसमें ड्राई फ्रूट्स डाल रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने काजू बादाम पिस्ता ली है क्रश करके। आपके पास जो ड्राई फ्रूट्स हो वो ले लीजिए और इनको पहले अच्छे से मिला लीजिए। और अब ये थोड़े बाइंड हो जाएं तो इसमें एक से दो चम्मच दूध डालेंगे और इसे मिला लेंगे। और देखिए ये बाइंड हो गए हैं। इस तरह से इनको भरना आसान हो जाएगा। इधर सूजी का डो भी थोड़ा ठंडा हो गया है तो इसके ऊपर एक चम्मच घी डालेंगे और इसे हाथों से मसलते हुए मिलाएंगे ताकि डो हमारा एकदम चिकना हो जाए। चिपक रहा हो तो हाथों पर थोड़ा सा घी या तेल लगा लीजिएगा और इसे मसलते हुए एक चिकना सा डो बनाकर तैयार कर लीजिएगा। और देखिए ये डो हमारा एकदम सॉफ्ट है तो मिठाई हमारी एकदम परफेक्ट बनेगी, फ्राई करते समय फटेगी नहीं। और अब हाथों को थोड़ा सा चिकना करेंगे और इस डो से एक बड़ी लोई तोड़ेंगे और इसे हाथों में रोल करके इसकी एक लोई बना लेंगे और इसे बेल लेंगे। तो बेलने से पहले चकली बेलन पे थोड़ा सा घी लगा लीजिएगा तो ये आसानी से बेल जाएंगे। और देखिए इसे हमें रोटी जितना बड़ा बेलना है और इसे इस तरह से मोटा रखना है। अब एक इस तरह की छोटी गिलास या कटोरी ले लीजिए, इससे इनकी छोटी-छोटी पूड़ियाँ कट कर लीजिए। किनारे के आटे को हटा देंगे और फिर से इनकी पूड़ियाँ बेलकर ले लेंगे। और अब ये स्टफिंग लेंगे और थोड़ी-थोड़ी स्टफिंग पूड़ियों के बीच में रखेंगे और इनको इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। जैसे हम गुजिया बनाते हैं ना, सेम उसी तरह से किनारे की तरफ दबा दीजिएगा जिससे कि ये खुले नहीं। इस तरह से हम सारे सूजी के गुजिया बनाकर तैयार कर लेंगे। आप चाहें तो बिना स्टफिंग के भी बना सकते हैं, बस डो बनाइए और इसके पेड़े बनाकर मिठाई बना लीजिए। स्टफिंग से मिठाई अंदर तक जूसी बनती है और टेस्टी लगती है। और देखिए इस तरह से मैंने सूजी की गुजिया बनाकर तैयार कर ली है। अब चलिए इनको फ्राई कर लेते हैं। इसके लिए पैन में मैंने तेल गरम कर ली है। इसमें एक एक करके ये गुजिया डाल देंगे और इनको मीडियम आंच पर फ्राई करेंगे। सूजी के गुजिया हैं तो इनको थोड़ी दूरी पर डालिएगा जिससे कि ये आपस में चिपके नहीं। जब ये एक तरफ से गोल्डन हो जाए तब इनको दूसरी तरफ पलट लीजिएगा और दूसरे तरफ से भी गोल्डन होने तक सेक लीजिएगा। और देखिए चार से पाँच मिनट का समय लगा है, इनके ऊपर बढ़िया सा कलर आ गया है। तो अब हम इनको निकाल लेंगे।
और आप देख सकते हैं ये बिल्कुल भी फटे नहीं हैं। इस तरह से हम बाकी बचे गुजिया को भी फ्राई कर लेंगे और इनको चाशनी में डाल देंगे। चाशनी ठंडी हो गई हो तो इनको थोड़ा गर्म कर लीजिएगा तो चाशनी इनके अंदर अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाएगी और मिठाई हमारी एकदम जूसी रसीली सॉफ्ट बनेगी। और ये लीजिए हमने सेकेंड बैच भी फ्राई कर ली है। आप देख सकते हैं आधे कप सूजी से कितनी सारी मिठाई बनकर तैयार हो जाती है। अब ये अच्छे से फूल जाएं तो एक घंटे के लिए हम इनको ढककर रख देंगे। एक घंटा हो चुका है और ये लीजिए हमारी ये suji ki mithai बनकर तैयार हो गई है। ये एकदम सॉफ्ट और जूसी बनते हैं, खाने में ये बहुत स्वादिष्ट लगते हैं। त्यौहार के लिए बना रहे हैं तो थोड़े से ड्राई फ्रूट से गार्निश करिए और इनको सर्व करिए। खाकर कोई पहचान ही नहीं पाएगा कि ये मिठाई आपने सूजी से बनाई है। ये मिठाई इतनी टेस्टी लगती है, एकदम जूसी सॉफ्ट बनती है। तो दोस्तों ट्राई करिए और रेसिपी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइए। अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलिए। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।